स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में कंडीशन दी है कि the foot of a ladder is six metre away from a wall and its top reaches a window eight metre above the ground. तो अगर मैं इस कंडीशन को लेके डायग्राम बनाऊं तो इस तरह से बनेगा कि ये वॉल है और ये ग्राउंड लेवल है। तो हमारे पास एक लैडर है, ये लैडर है, यहाँ पे विंडो है इस पॉइंट पे। तो उसने कहा है कि foot of the ladder is six metre away from the wall. तो फुट ऑफ द लैडर जो है वो सिक्स मीटर अवे है। अगर मैं इसको ट्रायंगल की फॉर्म में लिखूं तो ए बी सी एक ट्रायंगल बनेगी, क्योंकि दीवार जो जो वॉल है वो परपेंडिकुलर रहेगी इससे ग्राउंड से, और ये फुट ऑफ द लैडर जो है, ये लैडर है, तो फुट ऑफ द, ये लैडर मैं इस तरह से बना देता हूँ कि जो लैडर हमारे पास है इसका फुट जो है वो सिक्स मीटर अवे है वॉल से, और ये विंडो है, विंडो की हाइट जो है वो एट मीटर है अबव द ग्राउंड, ये एट मीटर की हाइट हो गई। तो ये पहली कंडीशन है। अब दूसरी कंडीशन में कहा गया है if the ladder is shifted in such a way that its foot is eight metre away from the wall, to what height does it its top reaches. तो वो सेकंड कंडीशन है। हम पहली कंडीशन से यहाँ से सबसे पहले तो ये जो लेंथ ऑफ द लैडर है वो हम फाइंड कर लेते हैं, क्योंकि लेंथ ऑफ लैडर से हम सेकंड कंडीशन फाइंड कर पाएंगे। तो यहाँ पे अगर देखें तो ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रही है, जिसमें जो लैडर की लेंथ है वो हाइपोटेन्यूज बनेगी इस ट्रायंगल में, एट जो है वो परपेंडिकुलर हो गया, सिक्स इसका बेस हो गया। तो पाइथागोरस थ्योरम होती है कि हाइपोटेन्यूज का जो स्क्वायर है वो बेस के स्क्वायर और परपेंडिकुलर के स्क्वायर के सम के बराबर होता है। तो एस स्क्वायर हमें फाइंड करना है, परपेंडिकुलर है एट, एट का स्क्वायर और बेस है सिक्स का स्क्वायर। Sixty four plus thirty six ये बन जाएगा हमारे पास हंड्रेड, और हंड्रेड जो है वो होता है टेन का स्क्वायर। तो इसका मतलब जो हाइपोटेन्यूज स्क्वायर है वो टेन का स्क्वायर है, तो यहाँ से हाइपोटेन्यूज हमारे पास आ जाएगा ten, means length of the ladder हमारे पास आ गई टेन मीटर, ये टेन मीटर की लैडर होगी। अब हम सेकंड कंडीशन देखते हैं। उसने कहा है कि अगर फुट ऑफ द लैडर जो है वो एट मीटर अवे हो जाए वॉल से, मीन्स सेकंड कंडीशन हम ऐसे बनाते हैं कि अब लैडर की जो लैडर जो है उसका फुट जो है वो एट मीटर हो जाता है। जैसे दीवार ये थी, यहाँ पे विंडो है, तो अब लैडर जो है वो नीचे आ गई, क्योंकि हमने लैडर को शिफ्ट किया, कितना शिफ्ट किया, सिक्स की जगह एट मीटर कर दिया। लेकिन लैडर की जो लेंथ है वो एट मीटर टेन मीटर रहेगी, वो नहीं चेंज होगी, लैडर की लेंथ बराबर रहेगी। तो अब हमें चेक करना है कि लैडर की जो ये जो टॉप ऑफ लैडर है ये इस दीवार पे कितना ऊपर रहेगा। तो सेम कंडीशंस हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए हमने सिर्फ एट, अगर आप इस डायग्राम में देखें तो एट यहाँ शिफ्ट हो गया, एट बेस बन गया, टेन जो है वो हाइपोटेन्यूज ही रहा। तो अगर पाइथागोरस थ्योरम देखें तो हमारे पास ये ट्रिपलेट है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट, तो सिक्स मीटर जो है वो इधर आ जाएगा। आप ये पाइथागोरस थ्योरम से फाइंड कर सकते हैं, तो इसका जो आंसर आएगा वो सिक्स मीटर आएगा कि जो टॉप ऑफ लैडर है वो इस दीवार पे ग्राउंड से सिक्स मीटर के लेवल पे रहेगा।
ये इसका आंसर है। Thank you.